Hey what's up guys, welcome back to my channel technical Akbar 07। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है Titaan Vpn एप्लीकेशन के बारे में। इस एप्लीकेशन का फिलहाल अभी कोई रेटिंग पॉइंट नहीं है, लेकिन इसको एक लाख से ज़्यादा लोगों ने किया है डाउनलोड। दोस्तों ये एप्लीकेशन कैसे काम करता है, इसका सही तरीका क्या है, साथ ही साथ आपको इसको यूज़ करके फ़ायदा होने वाला है या नुकसान, ये सारी चीज़ें मैं आपको अपनी स्टूडियो में लाइव प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ। तो बिल्कुल वीडियो के एंड तक के बने रहिए। अगर आपने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया है, सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे थोड़ी देर आपको इंतजार करना है ताकि एप्लीकेशन प्रॉपर तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाए। नीचे की साइड में इसका वर्जन दिया होता है जो कि फाइव वन पॉइंट ज़ीरो। दोस्तों मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट ये भी करना चाहूँगा कि आपने इस एप्लीकेशन को कहाँ से और क्यों डाउनलोड किया है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक कमेंट करके ज़रूर बताना। यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन होने के बाद में आपको एक ग्रीन वाला ऑप्शन पे कंसेंट पे क्लिक कर देना है। कंसेंट पे क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन को यहाँ पे नीचे साइड में एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है एक बार फिर से। यहाँ क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन प्रॉपर तरीके से ओपन हो जाता है। तो आपको सबसे पहले यहाँ परमिशन दे देनी है, तो यहाँ मैंने परमिशन पे दे दिया है अलाउ। अब दोस्तों यहाँ जो लोगों को जानकारी नहीं होती है, बहुत से लोग ये लेट्स गो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक नहीं करना है। आपको सबसे पहले जाना दोस्तों ये वाले ऑप्शन पे ऊपर की साइड में। यहाँ पे आप देख सकते हो अभी चेकिंग द फास्टेस्ट कनेक्शन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है। आपको सिंपली यहाँ पे फॉरवर्ड ऊपर वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है ताकि आप इसको अच्छे से यूज़ कर पाओ। लेकिन यहाँ पे हम थोड़ी देर इंतजार करते हैं ताकि एप्लीकेशन यहाँ पे प्रॉपर तरीके से लेट्स गो वाला ऑप्शन के साथ में आपको कनेक्टिंग वाला ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाता है। ऊपर की साइड में फॉरवर्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको होम सर्विस, प्राइवेसी पॉलिसी और सर्च जैसे ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। सर्वर्स के ऊपर आप जैसे क्लिक करो दोस्तों अलग अलग कंट्रीज आपको देखने के लिए मिलेगी। फिलहाल अभी यहाँ पे लेट्स गो वाला ऑप्शन आ गया, हमको यहाँ कैंसिल पे क्लिक कर देना है। कैंसिल पे हम जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों ये कैंसिल हो जाता है और आप अगर इसको कनेक्ट करना चाहो तो कनेक्ट हो जाता है। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि एप्लीकेशन से आप live streaming, gaming, video editing, photo editing और भी बहुत सारे काम आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन एक ऑल इन वन एप्लीकेशन है जिससे आप बहुत सारे काम आसानी से कर पाओगे। मुझे नहीं पता दोस्तों आप इससे क्या करना चाहते हो, लेकिन अगर आप कमेंट बॉक्स में बताओगे कि आप इससे क्या करना चाहते हो तो मैं आपको आगे की जानकारी कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा। जैसे कि मैंने आपको बताया दोस्तों कि एप्लीकेशन बहुत सारे कामों में इस्तेमाल किया जाता है। आई होप कि आपको समझ में आ गया हो कैसे इसका इस्तेमाल करना है और इसका सही तरीका क्या है। अगर वीडियो जरा सी पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।